सबको मेरा दिल से नमस्कार। जगत कि रचना का और एक एपिसोड में मैं आप सभी को स्वागत करता हूं। आज का टॉपिक है उत्पत्ति छः का एक से दो। आज का टॉपिक बहुत खास है, तो एंड तक देखिए। आज की टॉपिक है परमेश्वर की पुत्र कौन है और मनुष्य की कन्या कौन है। एक पद में लिखा गया है, जब जगत में इंसानों का संख्या बढ़ने लगा, उनकी बहुत सारे बेटियां उत्पन्न हुआ। उसी समय में जब परमेश्वर की बेटों ने उन कन्या को सुंदर देखा तो उन्होंने मनुष्य की बेटियों के साथ शादी करने लगा। तो मनुष्य की बेटियां कौन है? ये निश्चित रूप में केन की वंश का लोग है। सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज ये ही है कि परमेश्वर की पुत्र कौन है। ये चीज को लेकर बहुत सारे बहस है, डिबेट है। कुछ बाइबल के ज्ञानी ये कहते हैं कि परमेश्वर की पुत्र की मतलब सेत की पुत्र लोग है। कुछ लोग बोलते हैं कि ये प्राचीन काल का राजा लोग है, लेकिन बाइबल इसके बारे में कोई प्रमाण नहीं देता है। और कोई कोई कहते हैं कि स्वर्ग से गिरे हुए स्वर्गदूत है। तो सच में ये परमेश्वर की बेटा मतलब क्या है? ये स्वर्ग से गिरा हुआ दूतों को दर्शाता है। यहाँ मन में एक सवाल आता है, वचन में लिखा गया है दूत लोग कभी शादी नहीं कर सकते। मार्क उसका बारह का पंद्रह, मत्ती की किताब बाईस का तीस में लिखा गया है। यहाँ सिर्फ दूत लोगों के बारे में लिखा गया है, लेकिन स्वर्ग से गिरा हुआ दूत के बारे में नहीं लिखा गया है। स्वर्ग से गिरा हुआ दूत ये नहीं है। आदम की आयुब की किताब एक से एक का छह और भजन संहिता उनतीस का एक के अनुसार दूतों लोग परमेश्वर के पुत्र होते हैं। तो गिरे हुए दूतों ने शारीरिक संबंध रख सकते हैं या नहीं? हाँ, रख सकते हैं, क्योंकि अगर हम उत्पत्ति उन्नीस का एक से पांच देखेंगे तो वहां पापी लोगों ने दूतों के साथ शारीरिक संबंध रखने के लिए निकल आए थे, क्योंकि स्वर्ग में बहुत बहुत सारे प्रकार के दूत रहते हैं। कुछ दूत इंसान के जैसा भी होते हैं। ये इस तरह के स्वर्गदूत है जो स्वर्ग से निकल आए थे। अगर आप मार्क सोलह का पांच देखेंगे तो एक दूत इंसान के शरीर लेकर पत्थर के ऊपर बैठा था। तो मनुष्य की पुत्रों के दिन तो मनुष्य के पुत्रों के जिन लोगों ने शादी किया वो स्वर्ग से गिरा हुआ दूत ही है, जो कि परमेश्वर की पुत्र है। अगर सेत की संतान होते तो परमेश्वर जल के द्वारा पृथ्वी में नाश नहीं किया होते, क्योंकि परमेश्वर ने आशीष दिया था, बहुवंश हो जाओ। परमेश्वर की वचन से ऐसे सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे और एक नया टॉपिक के साथ। धन्यवाद।